हेलो दोस्तों, CNC Guru Tech center में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मैं जगन्नाथ आपके लिए लाया हूँ बहुत important information related to CNC programming. अब तक हम लोगों ने क्या-क्या देखा? अब तक हम लोगों ने सीमेंस की प्रोग्रामिंग देखी, नॉर्मल जी कोड्स देखे, साथ ही साथ हम लोगों ने job requirement, interview questions, interview questions tip of the day, सब कुछ तरह के हम लोग सीएनसी रिलेटेड बातें और डिस्कशन करते रहे। मुझे कंटिन्यूसली मुझे कुछ रिस्पॉन्सेस आ रहे, कुछ कमेंट्स आ रहे कि सर आप क्यों ना आप लोग fanuc के लिए स्टार्ट कब करोगे, आप fanuc के लिए कुछ ऑप्शन देखोगे क्या, आप fanuc का हमको प्रोग्रामिंग कब सिखाओगे, ऐसे क्वेश्चंस मुझे कंटिन्यूस आते रहे हैं। मगर प्रॉब्लम क्या था, सीमेंस के लिए सॉफ्टवेयर अवेलेबल था and I was ex employee of Siemens. मैंने सीमेंस के अंदर एप्लीकेशन इंजीनियर के पोजीशन के ऊपर काम किया था, तो मुझे पता था वो सॉफ्टवेयर कैसा लाना है, कैसा डाउनलोड करना है और उस सॉफ्टवेयर का यूज़ करके मैं आपको सीमेंस का प्रोग्रामिंग सिखाता था। बट fanuc का प्रोग्रामिंग सिखाने के लिए मशीन के ऊपर प्रोग्रामिंग सिखाना इज अबाउट टू इम्पॉसिबल, क्योंकि आप लोग कंसंट्रेशन नहीं कर पाओगे। और fanuc का जो सॉफ्टवेयर है उसको CNC मैनुअल गाइड और CNC गाइड है ऐसा बोलते हैं, NC गाइड है, वो बहुत एक्सपेंसिव है। मैंने ट्राई किया, कोशिश किया खरीदने की, बट fanuc इंडिविजुअल को बेचता नहीं है, उसके लिए आपका कंपनी का रजिस्ट्रेशन चाहिए। तो बहुत सारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बाद मैंने कुछ सॉल्यूशंस निकाले हैं, वो सॉल्यूशंस आपको भी पसंद आएंगे। मेरे को एक एप्लीकेशन मिला है, वो एप्लीकेशन का नाम है CNC Simulator टर्निंग लेथ के लिए। ये सिमुलेटर जो है, ये सिमुलेटर यूएस से बना वाला है और इस सिमुलेटर को जो ओनर है उनके भी साथ मेरा डिस्कशन हुआ, उनके साथ मेरा मेल के ऊपर डिस्कशन हुआ, क्योंकि किसी का भी सॉफ्टवेयर हम लोग किसी के परमिशन के थ्रू सिवा यूज़ नहीं कर सकते। तो एक फ्री ऑफ कॉस्ट सॉफ्टवेयर मुझे मिल रहा था, तो मैंने उस सॉफ्टवेयर को आपके साथ सबके साथ साझा करने की कोशिश करने के लिए आज का वीडियो बनाया है। हम लोग जल्दी fanuc का प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे, डेली क्लासेस लूँगा। अभी फ़िलहाल मैं ट्रैवलिंग पे हूँ, मैं एक 45 डेज से मैं तमिलनाडु में हूँ। तमिलनाडु पूरा मैं स्टेट कवर कर रहा हूँ CNC programming के लिए, under the Tata project, under the chief minister project, many projects है। उसके लिए मैं एज अ चीफ ट्रेनर बोल के या मास्टर ट्रेनर बोल के आके इस लोगों को ट्रेनिंग देने के लिए आया हूँ। तो मेरे को टाइम नहीं मिल रहा है, तो इसलिए मैं कंटिन्यूसली लेक्चर, क्लासरूम लेक्चर डालना बंद किया था बीच बीच में। बट अभी मैं जल्दी ही आपको, जब भी मैं बेंगलोर जाऊंगा तो मेरे मैं स्टूडियो में जाके जल्दी आपके लिए सेशन डालने की कोशिश करूंगा। तो हम लोग अभी जो हम लोग बात कर रहे थे सी में fanuc का सॉफ्टवेयर कैसा डाउनलोड करें, इसके बारे में। जो सॉफ्टवेयर मोबाइल के अंदर है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको डाउनलोड कैसा करें, उसके अंदर प्रोग्रामिंग कैसा देखे, सिमुलेशन कैसा देखे, ये सब तो कुछ देखेंगे। तो इस देखने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो मुझे भी एक मोटिवेशन मिलेगा और on the basis of this motivation मैं ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए बनाता रहूँगा और ऐसी ही जानकारी मैं आपके सबके साथ साझा करता रहूँगा। Thank you, thanks a lot. अभी हम लोग सिमुलेटर की तरफ चलते, कैसा डाउनलोड करना है, कैसा यूज़ करना है, इसका पूरा टेक्नोलॉजी, इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा।
तो अभी हम लोग कहाँ पर है, तो अभी हम लोग मेन स्क्रीन के ऊपर है मोबाइल के। आपके पास आईफोन है तो आपको आई Apple Store के ऊपर जाना है और आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको सीधा सीधा एंड्रॉयड के ऊपर जाना है, जो कि आपका प्ले स्टोर होता है। तो मेरे पास एप्पल 13 है तो मैं Apple Store के ऊपर जाता हूँ। Apple Store के ऊपर जाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है CNC Simulator, C N C simulator, S I M U L A T O R, C N C simulator click करने के बाद आपको सर्च करना है। सर्च करते ही आपके सामने ये जो अपर साइड में जो दिख रहा है C N C lathe simulator lite, इसको आपको डाउनलोड करना है। अभी मेरे मोबाइल में डाउनलोड है इसलिए ओपन दिखा रहा है। अगर आपके मोबाइल में डाउनलोड करना है तो इसको डाउनलोड करना है। इसको डाउनलोड करने के बाद इसका जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन कैसा दिखता है, इसका जो आइकॉन है, आइकॉन कैसा दिखता है, इसका आइकॉन ऐसा दिखता है, CNC lathe Simulator। इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप का एक मशीन ओपन होने वाला परसेंटेज फॉर्म में दिखाता है। ये हमारा डैशबोर्ड है हमारे मोबाइल एप्लीकेशन सिमुलेटर का, जिसके अंदर अभी हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे। बहुत इजी तरीका है, बहुत सिंपलेस्ट तरीका है। मैं जितने भी fanuc के प्रोग्राम्स आपको सिखाऊंगा अब के बाद सभी के सभी प्रोग्राम मैं इसके अंदर आपको रन करके दिखाऊंगा। आप बस में हैं, आप किधर ट्रैवल कर रहे हो, आप खाली बैठे हो, तो आपको मशीन के ऊपर जाने की जरूरत नहीं। आप लोग ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हो और इस सॉफ्टवेयर के ऊपर आप आपका प्रोग्राम रन कर सक-, करके देख सकते हो। दूसरी बात, कभी-कभी क्या होता है, आप में से कुछ सीनियर लोग होते हैं, वो लोगों को क्या होता है कि कभी-कभी कुछ रिक्वायरमेंट होती है, उस केस में वो लोग, अ, जज नहीं कर पाते कि कोड कैसा बिहेव करेगा। उसके लिए भी हम लोग एकदम बेसिक लेवल के ऊपर इसको, इस सॉफ्टवेयर को हम लोग देख सकते हैं। तो इसके अंदर क्या-क्या दिखाता है मैं दिखाता हूँ आपको। इसके अंदर टर्निंग मशीन दिखा रहा है। टर्निंग मशीन के अंदर आपका अभी वर्क पीस का साइज कितना है, फीड रेट कितना है, कटिंग स्पीड कितना है, इतना दिखा रहा है। मैं आपको सिर्फ यहाँ पे इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ इस सॉफ्टवेयर का, मैं डिटेल में आपको इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप बताता रहूंगा। तो सबसे पहले क्रॉस करोगे आप तो आपको एक सॉफ्टवेयर से बाहर जाना है क्या, इसके लिए क्रॉस है। उसके नीचे का राइट हैंड के नीचे का जो फाइल का जो आपको आइकॉन दिख रहा है, इसका मतलब आपको नया प्रोजेक्ट बनाना है क्या, नया प्रोग्राम बनाना है क्या, इसलिए है तीन टाइप के ऑप्शंस है। नया प्रोजेक्ट बनाना, ओपन प्रोजेक्ट मीन्स प्रीवियसली कुछ आपने बनाया वाला होगा तो उसको देखना है। नया प्रोजेक्ट मीन्स आपको नया कुछ बनाना है क्या। उसके बाद दूसरा ऑप्शन दिखाता है आपको ओपन प्रोजेक्ट्स, इसके अंदर 76, 92, 90, G74, G94 इस तरह के नंबर ऑफ साइकिल्स आपको दिखा देंगी कि इतनी साइकिल्स हम लोग कैसे चलाएंगे मशीन के ऊपर। ओके, उसके बाद और तीसरा ऑप्शन क्या दिखाता है उसके अंदर, सेव प्रोजेक्ट। हम लोगों ने पहले बनाए वाले प्रोजेक्ट को दिखाना है हमको, उसका सिमुलेशन करके देखना है, तो उसको हमको सेव प्रोजेक्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास बाद का ऑप्शन आता है हमारे वर्कपीस का डायमेंशंस। हमारा वर्कपीस का लेंथ कितना चाहिए, डायमीटर कितना चाहिए, हमारे वर्कपीस का क्लैंपिंग लेंथ कितना चाहिए और एंड अलाउंस कितना चाहिए। आपको ये पूरे स्क्रीन के ऊपर दिखा देगा कि आपका वर्क पीस का पूरा लेंथ कितना है। उसके बाद आपके वर्क पीस का डायमीटर कितना है, टूल के सामने से वर्क पीस कितना दूर है, सब कुछ यहाँ पे आपको दिखा देगा। अभी मेरे को वर्क पीस का डायमीटर बढ़ाना है, तो वर्क पीस का डायमीटर बढ़ाने के लिए यहाँ पे प्लस प्लस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो इमीडिएटली मेरा वर्क पीस का डायमीटर बढ़े वाला दिख जाएगा। देखिए मेरा वर्क पीस का डायमीटर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है ना, यस। अभी मुझे वर्क पीस का लेंथ बढ़ाना है, कितना बढ़ना है मुझे, दो सौ एम एम करना है, तो वर्क पीस का लेंथ मैं बढ़ा रहा हूँ, देखिएगा वर्क पीस का लेंथ दो सौ एम एम से मैंने बढ़ा दिया है। अभी इसको मेरे को कम करना है तो माइनस का बटन दबाइएगा, बढ़ाना है तो प्लस का बटन दबाइएगा, एकदम ईजीएस्ट वे है। उसके बाद क्लैंपिंग लेंथ कितनी रखनी है, तो मैंने 35 एम एम क्लैंपिंग लेंथ रखी है। आपको ज़्यादा रखना है तो ज़्यादा भी रख सकते हो, कम रखना है तो कम भी रख सकते हो, as per your requirement. Fine. इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो ऑप्शन आता है ये बेहद बेहद इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसको बोला जाता है offset page.
How to withdraw profit at Olymp Trade.
Offset page के ऊपर click करने के बाद आपके सामने इस टाइप का एक कोई तो एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, क्योंकि हम लोग ना फ्री ऑफ कॉस्ट इसको यूज कर रहे हैं, हम लोग इसको पैसे दे के यूज नहीं कर रहे हैं।
I make a profit.
तो यूजुअली क्या होता है ना, ऐसे अगर आपके सामने ऐसे advertisement आती है तो उस केस में आपको डरना नहीं है, सिर्फ इसको कैंसिल कर देना है।
Withdrawing money is fast and easy. Try right now.
कैंसिल करने के बाद वो आपको टूलिंग के बारे में बताना है। यूजुअली हमारे टरेट में, हमारे टर्निंग लेथ मशीन में एट नंबर ऑफ टूल होते हैं हमारे टरेट में। तो हमारे को एक नंबर का टूल यूज करना है, तो एक नंबर के हमारे लोकेशन के अंदर टरेट के कौन सा टूल फील्ड बैठना चाहिए, तो एक नंबर के टरेट के अंदर यूजुअली हमारा तीन नंबर का जो टूल लोकेशन बोलते हैं हम लोग, लोकेशन वन टू थ्री फोर, आपके पास एक ग्राफ है मेरे पास, वो ग्राफ भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उस ग्रा-, उस ग्राफ के हिसाब से हम लोग आईडी टूल है, ओडी टूल है, न्यूट्रल टूल है, उसके बारे में हम लोग fanuc के मशीन के ऑफसेट पेज के अंदर वो वैल्यू डालते हैं। तो अभी हमको नॉर्मल लेथ का टूल चाहिए जिससे हम लोग फेसिंग कर पाएंगे। तो मैं नॉर्मल लेथ का टूल लेता हूँ, इसको ड्रैग करना है और ड्रैग करके एक नंबर पर डालना है। एक नंबर के ऊपर डालने के बाद आपका टूल का नोज रेडियस कितना है, आपका टूल का नोज रेडियस है 0.4, आपके टूल का डायमीटर कितना है, जो हम लोग, अ, ये जो डायमीटर बोलते हैं ना, इंटरनल डायमीटर, ये डायमीटर कितना है वर्क पीस का। इसके बाद हमको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाती है वो, वहाँ पे लेंथ कितना है और अपना इंसर्ट का, हमारे इंसर्ट का एक्स एक्सिस में लेंथ कितना है, पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको डाल सकते हो आप। कम करना है तो कम करना है, डालना है तो डाल देना है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है ए, इसमें हम लोग हमारा प्रोग्राम बनाते हैं। ऑफसेट के बाद हमारा प्रोग्राम बनाना हमारा प्रायोरिटी रहता है। तो मैं आपको एक सिंपल प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ फेसिंग का, वो प्रोग्राम चलता कैसा है। हमारा वर्कपीस का साइज क्या है अभी, हंड्रेड एम एम डायमीटर है, टू हंड्रेड एम एम हमारे वर्कपीस का लेंथ है। तो हम लोग एक सिंपल सा फेसिंग का प्रोग्राम बनाते हैं, एकदम सिंपल, मैं कुछ भी कंसिडर करके नहीं बना रहा हूँ। तो इसके लिए हमको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद O zero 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 one means हमारा प्रोग्राम नंबर वन, नेक्स्ट प्रोग्राम के ऊपर जाना है तो O zero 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 two हमारा program number two, same fanuc का ही मेथोडोलॉजी यहाँ पे यूज करते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अभी कीबोर्ड चाहिए, कीबोर्ड तो नहीं है इसके ऊपर, तो कीबोर्ड के लिए हमें ये जो चाबी का जो बटन दिख रहा है की के नीचे का, उसको हमको क्लिक करना है, हमारे सामने कीबोर्ड आ जाएगा। अभी इस कीबोर्ड के अंदर हम लोग हमारा प्रोग्राम डालते हैं। तो सबसे पहले प्रोग्राम कैसे शुरुआत करते हैं, जी ट्वेंटी एट, G twenty eight U zero W zero U zero W zero okay end of block insert उसके बाद टूल सेलेक्ट करना है T zero one zero one end of block insert उसके बाद क्या करना है? आरपीएम देना है। मैं 92 93 कुछ भी कंसिडर नहीं करता हूँ 92 50 कुछ भी कंसिडर सिंपल नॉर्मल आरपीएम देख के दिखाता हूँ मैं। Yes 1000 M zero three zero three end of block insert अभी हमको क्या करना है? सिंपल तरीके से हमको एक पार्किंग पोजीशन देनी है। जी ज़ीरो ज़ीरो एक्स रहेगा हमारा। डायमीटर अभी हंड्रेड है तो हम लोग एक्स वन फिफ्टी रखते हैं। एक्स रहेगा हमारा अदरवाइज हम लोग एक्स को हमारे आ, या रख सकते हैं हम लोग 150 रख सकते हैं first parking position 150.0 150.0 हमारा जेड रहेगा 50.0 जस्ट नॉर्मल मैं एक पार्किंग पोजीशन दे रहा हूँ घबराइएगा मत 50.0 एंड ऑफ़ ब्लॉक इंसर्ट अभी हम लोग क्या करते हैं हमारे फेसिंग के लिए हम लोग हमारे डायमीटर के ऊपर जाके हमारे टूल को लोकेट करते हैं। जी ज़ीरो ज़ीरो एक्स रहेगा हमारा एक्स यहाँ पे क्लिक करता हूँ एक्स रहेगा हमारा one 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 zero two X रहेगा हमारा वन ज़ीरो टू मैं बैक स्पेस क्लिक करता हूँ वन ज़ीरो टू पॉइंट ज़ीरो और हमारा जेड रहेगा Z axis minus zero point five zero point five end of block insert अभी हम लोगों ने रैपिड में हम लोगों ने सेकंड पोजीशन ले लिया। अभी हम लोग क्या करते हैं? G zero one G G zero one okay हम लोग क्या करते हैं अभी? एक्स को X minus one point zero okay सीधा हम लोग नीचे एक्स के साथ आ रहे हैं। एंड ऑफ़ ब्लॉक इंसर्ट यहाँ पे मैंने फ़ीड रेट डालना भूल गया है तो मुझे फ़ीड रेट डालना पड़ेगा। एफ़ ज़ीरो पॉइंट टू ओके यहाँ पे मैंने ये आपका फेसिंग कर दिया। फेसिंग करने के बाद मुझे क्या करना है? मुझे और मेरे लोकेशन पे लेके जाना है G zero zero end of block insert अभी मुझे क्या करना है? डायमीटर पीछे चला जाना है। तो जेड डालता हूँ मैं Z five point zero end of block insert G twenty eight U zero W zero G twenty eight U zero W zero end of block insert and M thirty मैं सिंपल प्रोग्राम बनाया, मैंने कुछ भी कंसीडर नहीं किया speed feed RPM just normal program बनाया कटिंग स्पीड कंसीडर नहीं किए। जस्ट ये चलता कैसा है सिमुलेशन ये मेरे को आपको दिखाने का मेरा उद्देश्य था। ये उद्देश्य अभी शायद से साध्य हो गया होगा, ये देखेंगे हम लोग। T zero one zero one की जगह पे हम लोग थोड़ा सा एक बैक स्पेस मारेंगे T zero one zero वन, ये देखो टूल नंबर वन आरपीएम दे दिया है। अभी इसको हमको रन करके देखना है। तो इसको रन करके देखने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सिंपली हमको क्लिक करना है ये बटन के ऊपर। ये देखो एरर आ रहा है, error the linear interpolation G zero one is set without specifying the working feed value. यहाँ पे हमारा फीड रेट हम लोगों ने नहीं डाला ऐसा बोल रहा है। ये एकदम लाइव लाइव आपको सोल्यूशन देता है। मैंने जानबूझ के यहाँ पे एक अलार्म जनरेट किया था। अलार्म क्या है कि मैंने कुछ गलती की है तो गलती चल रही है क्या, वो गलती मेरी मशीन एक्सेप्ट कर रहा है क्या, तो मशीन गलती एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो screen touch to screen to continue. अभी हमको यहाँ पे और एक बार फीड रेट डालना पड़ेगा। देखिएगा यहाँ पे हमको इन्हें गलती से हम लोगों ने फीड रेट यहाँ डाला था, इस फीड रेट को हमको कैंसिल करना है और इस फीड रेट को कैंसिल करके हमको कहाँ डालना है, नीचे के साइड में डालना है। एकदम सिंपल वे है सर जी, बिल्कुल टेंशन लेना नहीं है। अभी हमको क्या करना है, नीचे फीड रेट डालना है। तो नीचे फीड रेट डालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखिएगा डाउन साइड, डाउन साइड, आप डाउन साइड भी आ सकते हो। ये देखिए डाउन साइड आ रहा हूँ, यहाँ पे मेरे को फीड रेट को इसको डिलीट करना है और नीचे और एक बार फीड रेट डालना है मुझे, बैक स्पेस मार के F zero point two, zero point two, cancel zero point two, end of block. उसके बाद हमें और एक बार नीचे नीचे कर्सर आना है। मेरा अभी सभी सब कुछ बराबर है, सिर्फ जी जीरो वन को मुझे फीड रेट चाहिए, जी जीरो को फीड रेट नहीं चाहिए। अभी मैं इसको और एक बार रन करके दिखाता हूँ। रन करता हूँ, प्रोग्राम लाइन बाय लाइन चल रहा है एंड इस तरह से मेरा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। इसको देखने के लिए आप लोगों के पास नंबर ऑफ ऑप्शन है। देखिएगा एक बार आपने यहाँ पे क्लिक किया तो आपका फेसिंग का ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ पे मटेरियल कट कैसा होता है, बिहेवियर कैसा होता है, सभी तरह से यहाँ पे दिखा रहा है। अभी Z प्लस में फाइव एम एम चला जाएगा, Z प्लस में फाइव एम एम चला जाने के बाद मशीन सीधे तरह से होम पोजीशन निकल जाएगी। इस तरह से हम लोगों ने हमारा सिमुलेशन देखा, CNC Simulator नाम का मोबाइल वर्जन देखा सॉफ्टवेयर का। एकदम ईजीएस्ट तरीका है, कुछ भी सोचना नहीं है ज्यादा, सिर्फ इसको मोबाइल में करते करते रहना है। जितने भी लोग मेरे पास अभी नए नए आ रहे बिगिनर्स है, उनके लिए तो ये तो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट और सबसे अच्छा सुनहरा मौका है सीएनसी सीखने का। मैं हमेशा से कहता आ रहा हूं कि सीएनसी सीखने के लिए पैसा नहीं लगता है, सीएनसी सीखने के लिए हमारा दिल की तमन्ना चाहिए, हमको सीएनसी सीखने की इच्छा चाहिए अंदर से, तभी हम लोग सीएनसी सीख पाएंगे। तो इस तरह से आज का हम लोगों ने टॉपिक देखा। अभी हम लोग जल्दी से ही हमारा fanuc का सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, सब इसके लिए तैयार रहना। Thank you, thanks a lot.